नमस्कार, मेरा नाम है रोहित सिंह और आप देख रहे हैं Media Darshan. राजद के ऊपर टिकट को लेकर पाँच करोड़ रुपए लेने का जो आरोप लगा है, इसके बाद भाजपा के तरफ से लगातार बयानबाजी आ रही है। अभी राज्यसभा सांसद सुशील मोदी का भी बयान आया था कि राजद में भ्रष्टाचार ही शिष्टाचार है और अभी नीतीश सरकार में मंत्री बने नितिन नवीन ने भी बयानबाजी कर दी है। उन्होंने कहा कि पहले वो अपने पार्टी के अंदर यानी कि राजद के अंदर में हो रहे भ्रष्टाचार को सही करें, उसके बाद सवाल पर सरकार पर सवाल उठाएँगे। सुनिए क्या कहा पथ निर्माण मंत्री।
तो वो अपने पार्टी के अंदर जो भ्रष्टाचार कर रहे हैं उस पर पहले उनको जवाब देना चाहिए। किस प्रकार से टिकट देने में पैसे का गोरख धंधा चलाते हैं, इस पर उनको बयान देना चाहिए। तो पहले अपने पार्टी के अंदर जो भ्रष्टाचार चल रहा है और जो उनको विरासत में मिला है, उन भ्रष्टाचार पर पहले स्पष्टीकरण देना चाहिए। बिहार की सरकार zero टॉलरेंस पर काम करती है। हमारे यहाँ चाहे अधिकारी हो, चाहे नेता हो, चाहे कोई हो, अगर वो भ्रष्टाचार में लिप्त नजर आते हैं तो उन पर कार्रवाई होती है, जिसका उदाहरण आप पिछले दिनों में देख चुके हैं।
अभी आपने सुना नीतीश सरकार में मंत्री बने नितिन नवीन को, उन्होंने कहा कि पहले राजद अपने पार्टी के अंदर चल रहे भ्रष्टाचार और टिकट के खरीद बेच पर काबू करे, उसके बाद सरकार के ऊपर किसी तरह का सवाल उठाए। उन्होंने ये भी कहा कि अभी बिहार में जो सरकार है वो zero टॉलरेंस पर काम कर रही है और एक बात पर उन्होंने जोर देते हुए कहा कि अगर ऐसी कोई घटना सरकार के किसी लोग के साथ हुई रहती, यानी सरकार पर ऐसा किसी भी सरकार के किसी भी पदाधिकारी पे इस तरह का आरोप लगा रहता तो सरकार इस पर कार्रवाई करती। उन्होंने कहा कि आपने हाल के दिनों में देखा भी होगा। उनके कहने का इशारा शायद ये था कि अभी जो जदयू के चिकित्सा प्रकोष्ठ के चिकित्सक प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष राजीव कुमार सिंह के ऊपर जो आरोप लगे हैं, उसके बाद जदयू द्वारा राजीव कुमार सिंह को पदमुक्त कर दिया गया है। तो उन्होंने साफ-साफ इसी का उदाहरण देते हुए कहा कि अगर ये सरकार में किसी व्यक्ति के ऊपर यानी सरकार के किसी पदाधिकारी के ऊपर इस तरह के आरोप लगे रहते तो अभी सरकार द्वारा कोई कड़ी कार्रवाई की जाती। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए Media Darshan के साथ। धन्यवाद।